हेलो फ्रेंड्स, आज के इस video में मैं आपको ये बताने वाला हूँ कि कैसे आप अपने Samsung Galaxy A34 Android mobile phone में आप अपने मोबाइल फ़ोन की डिलीट हो चुकी फ़ोटो या video को अपना रिकवर कैसे कर सकते हैं। आज के इस video में मैं आपको डिटेल में जानकारी देने वाला हूं, तो चलिए यहाँ पे video को हम स्टार्ट कर लेते हैं। देखिए दोस्तों, आप अपने मोबाइल फ़ोन की डिलीट हो चुकी फोटो या video को अपना दो तरीकों से रिकवर कर सकते हैं। पहला तरीका ये होता है कि आप अपने मोबाइल फ़ोन की सेटिंग के जरिए ही आप उसे रिकवर कर सकते हैं। दूसरा तरीका ये होता है कि आप अपने मोबाइल फ़ोन में किसी भी थर्ड पार्टी एप्लीकेशन का यूज़ करके उसे रिकवर कर सकते हैं। लेकिन आज के इस video में बताने वाला हूं कि कैसे आप अपने मोबाइल फ़ोन की सेटिंग के जरिए ही आप जो है डिलीट हो चुकी फोटो या video को रिकवर कर पाएंगे। तो चलिए video को आगे बढ़ाते हैं। देखिए दोस्तों, यहाँ पर जो है सबसे पहले तो मैं अपने मोबाइल फ़ोन की गैलरी को ओपन कर लेता हूँ। ठीक है, फ़ोन की गैलरी को मैंने ओपन कर लिया। फ़ोन की गैलरी में आप देख सकते हैं यहाँ पर ये सबसे ऊपर ये वाला फोटो, ठीक है, ये टुडे का फोटो है। ठीक है, इस फोटो को ध्यान से देख लीजिए, मैं इसे बड़ा करके दिखा देता हूँ। ये कूलर का फोटो है। ठीक है, इस फोटो को पहले मैं डिलीट करूंगा, इसके बाद मैं आपको इसे रिकवर करके दिखाऊंगा। देखिए इस फोटो को पहले तो मैं यहाँ से जो है इसे डिलीट कर देता हूँ, इस तरीके से अलाउ करा और ये फोटो डिलीट हो गया। ठीक है, अब देखिए इस फोटो को रिकवर करने के लिए आपको करना क्या है कि आपकी जो फोन की गैलरी है ना, इसमें आपको नीचे की साइड चौथे नंबर पे लाइब्रेरी का ऑप्शन है, इसे टैप करना है। आपका ये पेज आएगा। इसमें आपको ऊपर की साइड चौथे नंबर पे बीन का ऑप्शन है, बीन पे टैप करना है। आपका ये बीन का पेज आएगा। बीन का पेज एक तरीके से डिलीट का पेज होता है। ठीक है, आप जितने भी फोटो video आप डिलीट करते हैं सारी की सारी यहाँ पे जमा हो जाती है। ठीक है, देखिए जिस फोटो को मैंने डिलीट किया था वो भी यहाँ पे दिखाई दे रहा है, कूलर का फोटो। इस फोटो को रिकवर करने के लिए आपको करना क्या है, देखिए इस फोटो को आपको उंगली से दबा के रखना है, आपका एक राइट टिक लगेगा। इसके बाद आपको नीचे रीस्टोर का ऑप्शन शो होगा, रीस्टोर पे टैप करना है। आपका एक और ये अलाउ का पेज आएगा, अलाउ पे टैप करना है। ठीक है, आपका ये फोटो रिकवर हो जाएगा और आपकी फोन की गैलरी में चला जाएगा। हम यहाँ पे चेक कर लेते हैं, यहाँ पे एक बार ये देखिए हमारा ये फोटो रिकवर हो चुका है और अपनी जगह पे वापस आ चुका है। ठीक है ना, इस तरीके से आप जो है डिलीट हो चुकी फोटो को रिकवर कर सकते हैं। लेकिन इसमें भी एक लिमिट होती है कि आप डिलीट करने के बाद उसे कितने दिनों के अंदर रिकवर कर पाएंगे। लिमिट क्या होती है मैं आपको समझा देता हूँ। देखिए दोस्तों, इसे समझने के लिए आपको बीन वाला पेज वापस जाना है। बीन वाले पेज में यहाँ पर आपको ना दो जगह पे लिखा हुआ है। ठीक है, पहले दूसरी लाइन में देखिए यहाँ पे लिखा हुआ है, दूसरी लाइन में सिक्सटी डेज यानी कि साठ दिनों के अंदर आप उसे रिकवर कर सकते हैं। ठीक है, और देखिए यहाँ पे तीसरी लाइन में लिखा हुआ है आफ्टर थर्टी डेज यानी कि आप उसे तीस दिनों के अंदर भी आप उसे रिकवर कर सकते हैं। लेकिन ये साठ दिन और ये तीस दिन दोनों अलग-अलग तरीके से काम करते हैं रिकवर करने के लिए। मैं आपको समझाता हूं कैसे। देखिए आपको बैक पेज पे गैलरी के इस वाले पेज पे आना है। आपकी राइट साइड के टॉप पर ये जो प्रोफाइल पिक्चर होती है ना, इसे आपको टैप करना है। आपका ये वाला पेज आएगा, इसमें देखिए बैकअप की सेटिंग है। तो यहाँ पर ये बैकअप इस ऑफ लिखा हुआ है क्योंकि मैंने इस बैकअप इस ऐप की बैकअप सेटिंग को पहले से बंद कर रखा है। ठीक है, तो अगर आप ये जो नीचे की side on backup, turn on backup है ना, इसे टैप करके अगर आप इस बैकअप सेटिंग को चालू कर देंगे ना, चालू करने के बाद अगर आप किसी भी फोटो को डिलीट करेंगे तो वो फोटो आपकी जो है ना डिलीट होने डिलीट होने के बाद आपकी इस वाले पेज में साठ दिनों तक पड़ी रहेगी। जिस डेट को आप डिलीट करेंगे उसके आने वाले साठ दिनों तक यहाँ पे पड़ी रहेगी। साठ दिनों के अंदर आप उसे रिकवर कर सकते हैं। साठ दिनों के अंदर रिकवर नहीं किया तो साठ दिन बाद जो है ऑटोमेटिक यहाँ से भी परमानेंट डिलीट हो जाएगी। तो साठ दिन आपको समझ में आ गया, सिक्सटी डेज इस तरीके से काम करते हैं बैकअप सेटिंग गैलरी की चालू करने के बाद, ठीक है। अब देखिए अगर आप ये बैकअप सेटिंग को बंद कर देंगे, बंद करने के बाद अगर आप कोई भी फोटो डिलीट करेंगे तो उसे आप जो है यहाँ से बीन वाले पेज से 30 दिनों के अंदर रिकवर कर सकते हैं। 30 दिन में रिकवर नहीं किया तो 30 दिन बाद जो ऑटोमेटिक परमानेंट डिलीट हो जाएगी, ठीक है। तो आपको समझ में आ गया 60 दिन कैसे काम करते हैं और ये 30 दिन कैसे काम करते हैं लिमिट के लिए, ठीक है ना। तो दोस्तों इस तरीके से आप जो अपने मोबाइल फोन की सेटिंग के जरिए ही आप जो है डिलीट हो चुकी फोटो या video को रिकवर कर सकते हैं, ठीक है।